दोसा के सिकराय से समय की बड़ी खबर आपको बता दे नीजी स्कूल पल्टी वेन, वेन में सवार थे करीब 15 बच्चे नीजी स्कूल की वेन पल्टी जिसमें करीब 15 बच्चे सवार थे दुब्बी गाउं से वेन में सवार ये बच्चे दौसा पढ़ने के लिए जा रहे थे आपको बता दे कि सूचना मिलने पर परीजन घटना इस्तल पर पहुंचे हैं वेन में सवार बच्चों के हलकी चोटे आई हैं नैशनल हाईविक शित्र के काला खोकी घटना बताई जा रही है वेन में सवार थे करीब 15 बच्चे इस वेन की तस्विर आप देख सकते हैं दुब्बी गाउं से वेन में सवार होकर ये दौसा पढ़ने जा रहे थे वेन में सवार बच्चों के हलकी चोटे आई है गनिमत रही की कोई हताहत नहीं हुआ नीजी स्कूल की वेन है जो की पलट गई जिसमें 15 बच्चे सवार थे दौसा के सिकराय से समय की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जा नीजी स्कूल की वेन पलटी वेन में सवार थे करीब 15 बच्चे दुबी गाउं से वेन सबार होकर ये दोसा पढ़ने जा रहे थे सुचना मिलने पर फिलाल परीजन भी पहुंच चुके हैं वेन में सवार बच्चों के हल्की चोटे आईए और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमार साथ जुड़ गए है हमारे सम्वादाता पुष्पेंदर मीना पुष्पेंदर नीची स्कूल वेन पल्टी इसमें 15 बच्चे सवार थे फिलाल पहले तो उन बच्चों की क्या कुछ इस्तति है और क्या मौके पर अभी फिलाल पुलीस पहुंची है बिल्कुल यह है नैचनल हाईवे एक्कीश की घटना है जैननल हाईवे की कालको गाउं की समीतना है सुबह जब इसकूल की बहने बच्चों को लेने के लिए सिक्राइब जांसवाज कित्र के रेटा और दुब्बी गाओं में बहन पोजी थी दोता जिला मुख्याले थी बाइना आई थी और ये बच्चों को इसकूल ले जाने के लिए बच्चों बढ़े हुए थे पंदरा पुषपेंदर बहन पलटने का कारण क्या सामने नजर आया अभी फिलाल अभी पुलिस बता रही है कि एनियंदर दो गर ये बच्चों को गया था जिसके कारण ये वह आज तो हुआ है ठीक है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद पुषपेंदर इस तमाम जानकारी के लिए बहुत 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 इस थाली है कि लिएवाद पुआश आप शेन पहुत दिसके के लिए है 3 अपने सब्सक्राण झाले के लिए मुषपेंदर इस भी तो